इरान की एक-एक मिसाइल का बदला लेना चाहते हैं नेतनियाहू इरान के एक-एक हमले का जवाब देना चाहता है इसराइल ईरान के मिसाइल अटैक ने इसराइल के आकरामक छवी वाले रौब को तार-तार कर दिया है यही वज़ाए कि अब इसराइल हमले के लिए बेखरार है यही वज़ाए कि इसराइल से एक फोटू आई है जिससे सबसे बड़े युद्ध का एलान माना जा रहा है ये है इसराइल के आर्मी चीफ हर्जी हालेवी और साथ बैटे हैं अमेरिका के सेंट्रल कमांड के प्रमुक जनरल माइकल कुरिला जनरल कुरिला की मीटिंग का मतलब साफ है इरान पर हमले की तारीख फिक्स हो गई है इरान पर हमले का टार्गेट फिक्स हो गया है इरान पर हमला कैसे होगा ये भी पक्का हो गया है इसराइल में हो रही हरकत के बाद इरान में टेंशन बढ़ गई है इसमें कोई शक नहीं इसलिए इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी वॉर्णिंग दे चुके हैं कि इसराइल की दूसरी खलती उसका आखरी ब्लंडर होगा इरान पर हमले के लिए इसराइल के एरपोर्स और कूफिय आइजनसी मुसाद पूरी तरह एक्टिव है यानि इरान पर हमला होगा और जबरदस्थ होगा लेबनौन में भी इसी बात की चर्चा चल रही है कि इसराइल बहुत जल्द इरान पर हमला करने वाला है जब लिबनौन और इसराइल के बीच जंग चल रही है तो नया फरंट इस युद को और बढ़ाएगा पहला सवाल है कि इरान पर इसराइल कब हमला करेगा या हमला दिन में होगा या फिर रात में किया जाएगा दूसरा सवाल है कि इसराइल इरान पर कहां हमला करेगा तीसरा सवाल है कि इसराइल के टार्गेट पर कौन कौन है इसराइल के सेना इस वक्त कई फ्रंट पर लड़ रही है उसकी एरफोर्स पर भी दबाव बहुत ज्यादा है इरान के मिसाइल अटाक के बाद इसराइल को फैसला करना है कि उसका जवाबी हमला किस लेवल पर किया जाएगा किस तरह के टारगेट वो चुनेगा मुम्किन है कि अब तक सब टारगेट फाइनल भी कर लिए गए हो इसराइल के टार्गेट पर एरान के बहुत ही खास ठीकाने हैं इसमें एरान के पर्माणू रियाक्TER सबसे पहले नमबर पर है क्योंकि उसे खत्रा है कि इरान आटम बं बनाने वाला है दूसरे नमबर पर है इरान के तेल ठीकाने यानी रिफाइनरी, तेल डीपो जो इरान को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाने वाला हमला होगा तीसरे नमबर पर है इरान के सीक्रेट अड़े यानी सैन अड़े रिवलूशनरी गार्ड्स के बेस, उनके एर बेस इसराइल का चौथे नमबर का टार्गेट है इरान के मिसाइल बेस जहां से इरान अपनी मिसाइल फायर करता है लेकिन ये टार्गेट आसान नहीं क्योंकि इरान का मिसाइल लाँचिंग नेटवर्क सब कुछ अंड़र्ग्राउंड है पांचवे नमबर पर बहुत ही खास टार्गेट यानी इरान का नितरत इसराइल ने जिस तरहां इहजबुल्ला के चीफ हसन नसर अल्ला को मारा है इसराइल कोशिश कर सकता है कि ऐसा ही हमला वो इरान की लीडर्शिप के खिलाब करे इसराइल किस हत्यार का इस्तिमाल करेगा क्या ये हवाई हमला होगा या फिर ऐसा खूफिया उपरेशन जिसे मुसाद अन्जाम देगा अभी इसराइल में यही सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है इरान का कौन सा हत्यार इरान के खिलाब इस्तिमाल होगा इस वक्त इरान के लिए ये डिकोट करना सबसे बड़ा चैलेज बन चुका है और जब इरान पर हमले की बात है तो ऐसे में इसराइल की फोर्स से मिलने के लिए जू बाइडर के कमांडर का तेलवीव आना अपने आप में बड़ा मेसेज है अमेरिका के जनरल और इसराइल के जनरल दोनों की मिटिंग साबित करती है कि इसराइल और अमेरिका अब बहुत तालमेल के साथ लड़ रहे हैं और उनका इस तरह साथ आना इद्ध के दाइरे को बढ़ा देगा इसराइल के आर्मी चीफ से मिलकर अमेरिका के सेंट्रल कमांड के प्रमुक जनरल माइकल कोरिला ने जो फैसली किये है उसे इरान में बड़ी साज़िश के तौर पर देखा जा रहा है इरान का दावा है कि घाजा से लेकर लिबनान तक अमेरिका इसराइल के साथ मिला हुआ है इरान का दावा है कि अगर अमेरिका ने इसराइल के हमले में मदद की तो वो खाड़ी में उसके ठिकानों पर मिसाईलों की बड़साथ कर देगा जब युद्ध की चिंगारी पूरी तरह भड़क चुकी है इस्राइल के किलाव इस्लामिक देश मोर्चा बंदी कर रहे है इतने इस्राइल भी अमेरिका पस्विमी देशों को एक जुट करने में जुटा है ऐसे में अगर ये जंग इरान तक पहुँची तो यकीन जानिये ये बहा युद्ध में तब्दील हो जाएगा इसलिए ये ऐसे युद्ध की चिंगारी है जो पूरी दुनिया को जला सकती है ये बात पुतिन भी जानते हैं और बाइडन भी इस युद्ध की शुरू होने से पहले कई अक्टर शामिल हो चुके हैं एक तरफ एरान बनाम इस्राइल है तो दूसरी तरफ बाकी अक्टर्स में अमेरिका है, रूस है, साथी अरब है, लेबनान है, इराक है, सीरिया है, यमन है तुर्की भी इस युद्ध से अचूता नहीं रहेगा, अजरबाइजान, आर्मीनिया भी इस युद्ध में खिचे चले आएंगे, युद्ध शुरू हुआ, तो नेटों को भी आक्शन में आना पड़ेगा और चीन को कौन नजर अंदास कर सकता है लेकिन युद्ध को काबू करने के बजाए इस वक्त इरान और इसराइल में ऐसी मीटिंग हो रही है जो सिर्फ और सिर्फ युद्ध को और तेस करेंगी पैंटगन से लेकर इसराइल के वार रूम तक घंटों मीटिंग हुई है और अब भी चल रही है तहरान को जवाब देने के लिए क्या अमेरिका भी इतने ही प्रेशर में है जितना इसराइल है ये बड़ा सवाल है तो चलिए इसका जवाब भी आपको दिखा देते हैं एक तरफ नेतनियाहू बम गिराने वाले हैं और दूसरी तरफ बाइडन बारात में जा रहे है नेतनियाहू के टार्गेट पर घजा है, बेरूत है, इरान है और बाइडन वाइट हाउस के स्टाफ की शादी में है और बाइडन अब पार्टी मोड में आ चुके है ये बारूद वर्सिस बारात वाली तस्वीर है जिसे पूरी दुनिया देख रही है वैसे बाइडन ने सेंटरल कमांड के जनरल माइकल कुरिला को तेलवीब बहुत सोच समझ कर भेजा है इसके पीछे अमेरिका का एक बड़ा मेसेज है मेसेज ये कि अगर एरान और इसराइल का युद हुआ तो अमेरिका इसराइल के साथ खड़ा होगा जबकि दूसरी तरफ पुतिन पूरी तरह एरान की धाल बनकर खड़े होंगे या कहे कि एरान और इसराइल युद अमेरिका बना मुरूस की जंग बन जाएगी खबर ये भी है कि एरान को रूस से S-400 एर डिफेंस सिस्टम मिल चुके है सवाल है कि क्या ये खास इसराइल को रोकने के लिए सप्लाई किये गए है रूस की तरह एरान भी दुनिया में एक मल्टी पोलर यानी बहुत रिव्वे सिस्टम चाहता है यानि अमेरिका की दादागीरी नहीं चलेगी ये रूस और इरान दोनों बताना चाहते है तहरान में हमास प्रमुक इसमाइल हानिया और लिबनान में हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला के हत्या के बाद फुतिन ने अपने सबसे शीर्ष प्रतिनी दी इरान भेच चुके हैं ये नेतन याहू को भी बड़ा पैगाम है और बाइडन को भी बहुत खतरनाक मेसेज है इसराइल अब कैसे वार करेगा और इरान फिर कैसे जवाब देगा इस दशक में दुनिया के लिए सबसे खतरनाक वक्त आ चुका है 2022 रूस ने युक्रेन पर हमला करके पूरे यॉरप को डरा दिया अमेरिका तक धबरा गया 2023 हमास ने इसराइल पर हमला करके पश्रीमेशिया का सबसे खतरनाक युद चेर दिया लेकिन 2024 सवाल है कि क्या इरान और इसराइल का युद हुआ तो वल्ड वार शुरू हो जाएगी यानी 2022 में तो दुनिया वल्ड वार से बजग गई 2023 में भी गज़ा युद के बाद विश्मिद नहीं हुआ ऐसे में का 2024 सभी जंगो का बायलिंग पॉइंट बनेगा और इरान इसराइल युद के साथ विश्मिद बी शुरू हो जाएगा अब्तकाराती अलाँ वजूद दुनिया तरस्ट बगए चिश्वराई मन्तगे और बगए अज़राई फरा मन्तगे मा बे मश्वरत हाँ खुदमून बा उन किशवर हा अदाना खाहीं देए अमली यक अक्सल अमली खाहएद बुद दुनिया अरान बे सुरत मतनासिब और मुशाबह अरान के मिसाइल पावर से इसराईल बहुत ज़्यादा घबराया हुआ है ये बात बाइडन और पुतिन दोनों जानते है इरान ने जिस तरह से इसराईल पर हमला किया उसे तीसरे विश्यूद की दस्तक के तोर पर देखा जा रहा है इरान की नई मिसाइल खैबर शिकन, फतेह और खुर्रम शहर फोर पर इसराईल का पूरा फोकस है ये टेकनॉलिजी के मामले में इरान की बहुत ही खतरनाक मिसाइल मानी जाती है इन में से खुर्रम शहर फोर की रेंज दो हजार किलो मीटर है और ये डेड़ हजार किलो तक का वार हेड ले जा सकती है इसलिए इरान का जवाब भी फौरान आएगा और दो गुनी ताकत से आएगा अब देखना है कि अगले 24 घंटों में इरान और इसराइल के बीच क्या होता है दोनों की तैयारी पूरी है अला कि अगला एक्शन क्या होगा इसका पूरा कंट्रोल इसराइल के पास है इसराइल गाजा और दक्षन लेबनान के लावा बेरू तक लगातार हमले कर रहा है इसराइल के हमले के जवाब में हिजबुला ने ड्रोन से मिसाल दा किये लेकिन युद्दों में इसराइल का बड़ा जटका नैटों के तीन देशों ने उसे दिया है तुर्की के प्रेजिडेंट अर्दोवान के दाव से इसराइल बहुत बड़ी मुश्किल में घिरता नजर आ रहा है निजर कर दिय्थ मर्स फड्रक्राइब युद्दोव एड़ी में युद्वि को आप है झाल झाझ नाजर देशो ऊड्र के लिए कर दो कर दोस्त्व फिर आवस्ता इसस्त्रोमिठ व्यानच जिंदेषищ और्णर इससराइली पर बरावर की मार चल रही है लेकिन नेतनियाहू को जिन देशों से युद्ध में साथ की उमीद थी वो भी एक एक कर रुख बदलते जा रहे हैं नेतनियाहू का ये गुस्सा ये जुन्जलाहट यूं ही नहीं फ्रांस ने इसराइल को हत्यार सप्लाई तक थप कर दी है युद्ध में साथ देने की बात तो दूर है जिसके बाद नेतनियाहू फ्रांस पर फट पड़े है मैकरों को घरी खोटी सुनाने भर पर बात खत्म नहीं हुई है ब्रिटेन ने सिगनल दिये है कि इसराइल का साथ देने की ताकत फिलहाल उसमें नहीं ब्रिटिश पीम कीर स्रार्मन ने इसराइल से सैयम की अपील की है साथ ही ये भी क्लियर किया कि ब्रिटेन को घाजा युद्ध से नुकसान हुआ है यानि नेटों के तीन ताकतवर देश इसराइल से दूरी बनाते दिख रहे हैं इसमें पहला देश है तुर्की जिसने पहले ही इसराइल के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है दूसरा फ्रांस जिसने इसराइल के हत्यार सप्लाई रोक कर नेतन याहू को सेट बैक दिया है तीसरा ब्रिटेन जो इरान इसराइल युद्ध से दूरी बनाने की दुहाई दे रहा है नेटो फोर्सिस के 32 देशों में ये तीन देश ऐसे हैं जिनकी सहन ने शमता सिर्फ अमेरिका से कमा की जा सकती है इसराइल के लिए अपना नुकसान नहीं जेलने का बाहना बना सकते हैं तो क्या सिर्फ अमेरिका ही इसराइल को बचाने आएगा इसराइल और अमेरिका मिलकर क्या अरब लीग के 22 देशों से युद्ध जीत पाएंगे इसराइल के मुश्किले दिन बढ़ती जा रही है जिसका असर युद्ध के मैदान में साफ दिख रहा है इसराइल के हमले तेज होते जा रहे हैं गाजा में भी और लिबनान में भी इसबुल्ला दो मिसाइले मारता है बदले में इसराइल 200 धमाके कर रहा है मार कितनी तगडी है, कितनी विद्वनसक है, कितनी जोरदार ये बस बेरूत के द्रिश बता रहे है लडाई बडी भीशन हो रही है इस बुल्ला फाइटस का दम उखरता जा रहा है सारा जोर लगा कर भी लडा का गुरूप इसराईल के आगे टिक नहीं पा रहा तस्वीरे 5 अक्तूबर की राथ हुए हमले की है बेरूत हवाई अड़े के करीब गॉल्डन पलाजा पर बम परसा है जमीन फाल दमाके के बाद यहां भीशन आग लगी आग की लपने आस्मान चुने लगी बम विस्पोर्ट ने इतनी चिंगारी उगली कि बगल का गैस्टेशन भी जद में आ गया इसराईल ने इस इलाके में कुलाट धमाके किये राद भर हमला होता रहा जिसमें हिजबुल्ला को भारी नुकसान हुआ छे अक्तूबर की सुबा इससे भी भ्यानक द्रिश्य बेरूत में दिखाई देने लगे एक धमाका बारूत से पढ़ गया बेरूत धुए के गुबार से आस्मान धग गया जब धुआ चटा तो द्रिश्य दिल दहलाने वाला था मटिया मेट हो चुकी थी बहुमंजिला इमारत खंडर में जिंदगी तलाश रहे थे लोग इसराइल ने रात और दिन का फर्क मिठा कर अब हिजबुल्ला को तबह करना शुरू कर दिया है सबसे भीशन हमले दक्षिन लिबनान में हो रहे हैं जहां हिजबुल्ला का तनल नेटवर्क है नेतनियाहु साफ बता चुके हैं कि हिजबुल्ला के निस्तनाबूत किये बगएर ये युद्ध नहीं रुकेगा लेकिन हिजबुल्ला भी हार मानने को तयार नहीं इरान ने नए हिजबुल्ला चीफ का नाम भी फाइनल कर लिया है बताया जा रहा है कि नया हिजबुल्ला चीफ खामनेई का खासम खास होगा हिजबुल्ला के नए चीफ का नाम इबराहीम अमीन अलसयत बताया जा रहा है इबराहीम ने 1985 में हिजबुल्ला के घोशना पत्र जिसे ओपन लेटर कहा गया उसको सारवजनिक किया था इबराहीम अमीन 1992 और 1996 में हिजबुल्ला के लोयल्टी टू दा रेजिस्टन्स ब्लॉक के तहट लिबनान की संसत के लिए चुने गए थे साल 2001 में हिजबुल्ला की शूरा काउंसिल में चुने जाने के बाद इबराहीम हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग के हेड है इबराहीम लिबनान की राजनीती में बड़ा नाम है सभी पार्टियों में उनकी खदर की जाती है लेकिन इबराहिम को हिजबुल्ला चीफ की गद्दे दिलवाने में जो सबसे एहम बात है वो ये कि उन्हें खामनेई का खास माना जाता है इबराहिम अमीन हिजबुल्ला और एरान के बीच कूटनीतिक सम्मंदों को मजबूत करने वाले लीडर बताये जाते हैं कई मीडिया रिपोर्टस के मताबिक इबराहिम एरान के जियाततर राजनाईकों से सीधे संपर्क में रहते हैं इबराहिम अमीन का एहम रोल रहता है लेब्नान और एरान के रिष्टों की एहम कड़ी इबराहिम आयातल्लाद खामनेई के एक करीबी बताया जाते हैं नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर जेने बिराहीम अमीन का नाम सामने आया है उनका बैक्ग्राउंड इसराइल को डराने वाला है इबराहीम अमीन अलसयत लेबनान के बेका के हाउचल नभी गाउं के रहने वाले हैं साल 1981 में बेरूत की लेबनानी उनिवरस्टी से केमिस्ट्री में ग्रैजुएट अमीन विदेश में भी पढ़ाई कर चुके हैं इबराहीम ने 1984 में फ्रांस के स्टार्ट्सबर्ग उनिवरस्टी से मास्टर्स की डिग्री ली साल 1987 में उन्होंने ओर्लियंस उनिवरस्टी से केमिस्ट्री और फिजिक्स में पिएजडी भी की मौडर्न एजुकेशन के साथ मदर्से से मजभ़वी तालीम लेने वाले इबराहीम अमीन अमल अंदोलन से भी जुड़े रहे थे लेकिन बाद में अमल पार्टी छोड़ हिजबुल्ला की टॉप लीडर्शिप में इबराहीम शुमार हुए शुकरवार को इसराइल के हमले में इबराहीम के भी मारे जाने की आशंका जताई गई थी लेकिन वो जिन्दा हैं सही सलामत है ऐसे में अब हिजबुल्ला का टोटल कंट्रोल तै माना जा रहा है इबराहीम की लीडर्शिप में हिजबुल्ला फिर उट खड़ा हुआ तो इसराइल को 2006 जैसी जंग से सामना होगा जिसमें हिजबुल्ला फाइटर्स ने इसराइल को धुन डाला था हला कि इस बार इसराइल तब तक नहीं रुकेगा जब तक उसके सभी दुश्मनों का सफाया नहीं होता नेतनियाहू ने साथ फ्रंट और साथ दुश्मनों के सफाया की कस्म एक बार फिर से दोहराई है नेतनियाहू ने जितना जोड लिबनान में लगा रखा है उससे कहीं ज्यादा पावर घाजा में ज्हूक रखी है क्योंकि इसरायल का सबसे बड़ा विलन अब भी सही सलामत सुरंग में छिपा बैठा है हमाज चीफ याहिया सिन्वाल लेबनान फ्रंट पर युट छिडने से मजबूत भी होने लगा है जिसे देखते हुए नेतनियाहू ने घाजा में ग्राउंड ऑपरेशन में तेजी लाने के और दिये है घाजा के जबालिया में इसरायल डिफेंस फोर्स की तीन डिविजन ग्राउंड ऑपरेशन में उतर गई है आईडियाफ की 162, 401 और 460 वी बक्तरबंद ब्रिगेड ने हमास की सुरंग मेर सर्च आपरेशन चला रखा है जबालिया में नितनियाहू आर्मी ने हमास के दरजनों अड़े और हत्यार डीपो बरबाद किये है मगर अब भी यहिया सिन्वार इसराइल के हत्ते नहीं चड़ा है इसराइल जानता है कि हमास चीफ के जिन्दा रहते ये युद्ध खत्म नहीं होने वाला सिन्वार के सफाय के साथ हमास और एरान को भी इसराइल सबख से काकर ही शान बैटने वाला है इस्राइल के प्रदान मंत्री नेतन याहू ने नए सिरी से लेबलान पर भीशर हमले शुरू भी कर दिये हैं पिस्टे 18 घंटे में ही बेरोट पर इस्राइली से राने 100 तंस से ज़ादा बम और मिसाले बरसाई है लेबलान से एक खतनाक रिपोट आ रही है जिससे नेतन याहू बहुत ज़रा परिशान नज़र आ रहे है बेरोट में भीशन धमा के मारे हिजबुल्ला के 30 कमांडर इरान पर इसराइल हमला कब करेगा इसका अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है लेकिन इस वक्त दक्षणी लेबनान में जिस तरह से हिजबुल्ला के लड़ाकों पर इसराइली वायू सेना भीशन हमले कर रही है उससे साफ हो चुका है कि इसराइल चाहता है कि जिस वक्त वो इरान पर बड़ा हमला करे उस वक्त हेजबुल्ला की तरफ से इसराइल पर बड़े हमले ना हो पाएं और इसलिए इसराइली वायू सेना और पैदल सेना धक्षणी लेबनान के गाउं से लेकर के शेहरों पर सबर्दस्त हमले कर रही है अगर हम पिछले 18 घंटे की बात करें तो इसराइल ने लेबनान की राजधानी बेरूत में अंधा धुन्द हवाई हमले किये हैं जबर्दस्त बम धमाके से पूरा बेरूत शहर बारूत की आग में भस्म हो रहा है इसराइल के हमलों से ये बिलकुल साफ हो चुका है कि हिजबुल्ला को जबर्दस्त नुकसान हो रहा है इसराइली वायू सेना ने F-35 और F-15 जेट से रात भर बेरूत और उसके आसपास बड़े हमले किये हैं बेरूत के दक्षणी उपनगर दहिया में सबसे ज़ादा होई हमले इसराइली वायू सेना ने किये हैं खबर के मताबिक सुबह तीन बजे तक इसराइल ने दहिया में नौ बड़े एर स्ट्राइक किये और इस हवाई हमले में हिजबुल्ला को भारे नुकसान भी हुआ है दावा तो यहां तक किया गया कि महज 6 मिनट के भीतर ही बेरूत और आसपास के इलाकों पर आईडियव के लड़ाकू विमानों ने 20 से ज़ादा हवाई हमले किये हैं कुछ डावों के मताविक महज 30 मिनट के अंदर ही इसराइली वायू सेना ने 100 तन से भी जादा बंप और मिसाईलें बेरूत और आसपास के अलाकों पर दागी है इसके अलावा इसराइल ने हजबुल्ला की हधियार सप्लाई लाइन को काटने के लिए सीरिया से लगती लिबनान की सीमा पर बहुत बड़ी एर स्ट्राइक की है जिसमें हजबुल्ला और सीरिया के लड़ाकों को जबरदस्ट नुकसान होने की खबर है